नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम हिमाचल प्रदेश में हुई B.Ed entrance टेस्ट की जो परीक्षा थी उसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। और इस वाले पार्ट में हम मेनली एचपीजी के और हिंदी वाला पोर्शन देखेंगे और इसके ठीक बाद इंग्लिश और जो रीजनिंग और आपकी जो दूसरी चीज़ें बचती है इसमें टीचिंग से लेकर के और जितने भी कमीशन वगैरह जो भी प्रश्न रखे गए हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहले पार्ट में हम एचपीजी के और हिंदी स्टार्ट करते हैं। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कुछ गलतियां हो जाए दोस्तों तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही तरीके से जानकारी पहुंच सके, है ना। तो आप बेझिझक हमें वो चीज़ भी कह सकते हैं क्योंकि हमारे निजी प्रयास हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न रखा गया है, देखिए, नूरपुर रियासत की स्थापना किसने की थी? तो सही आंसर होगा विकल्प नंबर ए, जेठपाल। नेक्स्ट है देखिए, हिमाचल प्रदेश की किस नदी को स्थानीय लोग दुख की नदी कहते हैं? तो यह स्वान नदी, विकल्प नंबर डी सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश के पहले उपराज्यपाल कौन थे? तो ये थे मेजर जनरल हिम्मत सिंह। नेक्स्ट है चौथा प्रश्न, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान किस हिमाचली ने विक्टोरिया क्रॉस जीता था? तो ये जमादार लालाराम होगा इसका सही आंसर। सतलुज नदी का वैदिक नाम क्या था? तो इसका जो वैदिक नाम है देखिए शतुद्री। नेक्स्ट है छठा प्रश्न, यहाँ पर देखिए ये कहते हैं कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में खोखन अभ्यारण्य है? तो ये है जिला कुल्लू, विकल्प नंबर ए। सातवां प्रश्न, शिमला जाने वाले भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड एमहर्स्ट। आठवां प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश का राज्य दिवस कौन सा है? तो इस, ये प्रश्न गलत होगा, यहाँ पर पंद्रह अप्रैल होना चाहिए था सही आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में ऊहल जल विद्युत स्थित है? तो यह है आपके जिला मंडी में। दसवां प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में अंगोरा खरगोश फार्म कहाँ पर है? तो यह है विकल्प नंबर ए, कंडवारी में। ग्यारहवां प्रश्न है यहाँ पर देखिए, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में किस स्थान पर जाखनी देवी मंदिर है? तो ये आपके चांदपुर में होगा। नेक्स्ट प्रश्न, सूरज ताल झील किस जिले में स्थित है? अक्सर ये प्रश्न पूछते रहते हैं, तो यहाँ पर लाहौल स्पीति सही आंसर होगा। ऊना जिले में पीर निगाह, प्रश्न संख्या तेरहवां, ऊना जिले में पीर निगाह मेला किस स्थान पर लगता है? तो यह आपके बशोली में, विकल्प नंबर ए। चौदहवां प्रश्न है, numismatics history of Himachal Pradesh के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, पी एल गुप्ता। पंद्रहवां प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश के राज्य पशु के रूप में किसे पहचाना जाता है? तो ये थे बर्फानी तेंदुआ, जिसको हिम तेंदुआ भी कहा जाता है। सोलहवां प्रश्न है यहाँ पर, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने कोविड नाइन्टीन के प्रसार को समाहित करने के लिए ऑपरेशन शील्ड की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर सी, नई दिल्ली। सत्रहवां प्रश्न है, भौगोलिक संकेत जी आई शिल्प को बढ़ावा देने के लिए कपड़ा मंत्रालय द्वारा आयोजित प्रदर्शनी का नाम क्या है? तो ये होगा आपका विकल्प नंबर डी, कला कुंभ। यहाँ पर अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं, स्वावलंबन सशक्त मेगा अभियान भारत के महिला उद्यमियों के परिसंघ सी ओ डब्ल्यू ई और किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, सिंहवी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए उन्नीसवां, निम्नलिखित मछलियों में से किसमें केंद्रीय तंत्रिका तंत्र नहीं है? तो ये होगा जेली फिश, सी सही आंसर होगा इसका। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से वायरस कौन सी बीमारी का कारण है? तो यह आपका कॉमन कोल्ड।
ठीक है, नेक्स्ट आएगा आपका 20, ये अगला प्रश्न इक्कीसवां, मई 2020 तक कितने राज्यों को एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना के तहत एकीकृत किया गया है? तो इसका एग्जैक्ट उत्तर नहीं है मालूम दोस्तों, अगर जैसे ही पता लगता है तो हम आगे वाली वीडियो में आपको ये चीज़ बता देंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, रॉबर्ट बैप्टिस्ट जो हाल ही में समाचार में देखा गया था किस क्षेत्र से जुड़ा है? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए यह होगा आपका साइबर सुरक्षा खोज। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है देखिए, भारत की एकता और अखंडता में योगदान के क्षेत्र में सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार का नाम किस भारतीय को के नाम पर रखा गया है? तो ये होगा आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल, विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है, भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक पोत का नाम क्या है जो कोचीन में बनाया जा रहा है? तो इसका सही आंसर होगा विक्रांत। अगला प्रश्न है, वह धातु जिसका लवण प्रकाश के प्रति संवेदनशील होता है तो वो कौन सी है? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा आपका विकल्प नंबर ट्वेंटी, जो ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है देखिए इसका विकल्प नंबर बी सही आंसर होगा चांदी। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो ये आपका शुक्र। सत्ताईसवां प्रश्न है, भारत के संविधान में कितनी बार संशोधन हुआ है? तो ये प्रश्न आपको इंग्लिश में ज़्यादातर फोकस करना था क्योंकि प्रियम्बल जो प्रस्तावना है उसमें पूछा गया था कि कितनी बार संशोधन हुआ है, तो ये होगा आपका विकल्प नंबर सी एक बार। अट्ठाईसवां प्रश्न देखिए, भारत संसद में लोक लेखा समिति के अध्यक्ष, तो ये होगा विपक्ष के नेता। उनतीसवां प्रश्न है, 1984 पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये 1984 के जो लेखक हैं देखिए जॉर्ज ऑरवेल, विकल्प नंबर सी सही आंसर होगा। और आखिरी जीके से जो प्रश्न रखा गया था देखिए वो है चुनाव आयुक्त निम्न के द्वारा हटाया जा सकता है, तो इसका सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर सी, राष्ट्रपति के द्वारा चुनाव आयुक्त को हटाया जा सकता है और वही इसकी नियुक्ति भी करता है। निम्नलिखित में से कौन सा अयोगवाह है? हिंदी वाला पोर्शन देख लेते हैं। यहाँ पर सही जो आंसर होगा देखिए विकल्प नंबर ए, जो विसर्ग हैं आपके वो क्या हैं, अयोगवाह हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो शुद्ध शब्द था इसमें प्राण। अगला प्रश्न है, क वर्ण किसके योग से बनता है? क प्लस अ, क हलंत और अ आगे लग जाएगा, विकल्प number C. Thirty fourth question है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म शब्द सही है? तो यहाँ पर ए और बी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मेरे अनुसार दोस्तों इसका सही आंसर होना चाहिए ए, अंश और हिस्सा। हालांकि उपकार और भलाई भी सेम ही है, लेकिन नीचे के दो होंगे नहीं, ऊपर वाले ही होंगे इसमें से। नेक्स्ट देखिए, पतझड़ का विपरीतार्थक शब्द, तो ये होगा विकल्प नंबर ए आपका, इसका बसंत आ जाएगा। द्विगुसमास का उदाहरण तो त्रिभुवन, बहुत सिंपल है, जहां पर संख्यावाचक पहले रखा गया हो, त्रिभुवन इसका सही आंसर होगा। सदैव में प्रयुक्त संधि, तो ये थी आपकी विसर्ग संधि, सॉरी सदैव में जो संधि होगी देखिए स्वर संधि में भी वृद्धि संधि आएगा, सैंतीस का बी आंसर सही होगा। अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है? तो अनुवाद में होगा अनु, विकल्प नंबर डी। उनतालीसवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज है? तो जो देशज शब्द है यहाँ पर देखिए यह आपका विकल्प नंबर डी लोटा। चालीसवां प्रश्न है, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो निश्चयवाचक सर्वनाम है यह, विकल्प नंबर डी। निम्न में से भाववाचक संज्ञा क्या है? तो लंबाई भाववाचक संज्ञा में हो सकती है, बाकी शब्द नहीं होने चाहिए। अगर आपको लगता है दोस्तों कुछ प्रश्न गलत हैं तो आप उनका जवाब दे सकते हैं और कमेंट सेक्शन में जाकर आप कह सकते हैं। उ उ के उच्चारण स्थान क्या है? तो ये है आपका ओष्ठ, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा।
खटमल शब्द कैसा है? तो खटमल जो शब्द है ये आपका पुल्लिंग शब्द, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। महात्मा में कौन सा समास है? तो महात्मा में जो समास होगा देखिए वो होगा कर्मधारय, महान है जो आत्मा। महोष्ण का सही संधि विच्छेद क्या है? तो महा प्लस उष्ण, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ये थे दोस्तों 45 क्वेश्चन। इसके अलावा जो नीचे वाला पोर्शन बचता है इसको हम आगे वाले वीडियो में लाएंगे, क्योंकि अभी तक हमने इस जो गद्यांश को है सही तरीके से नहीं पढ़ा है। तो आगे वाले वीडियो में हम इसके आंसर भी आपको बता देंगे। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। अगर आपको ये हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जल्द मुलाकात होगी नई वीडियो और नए जो पार्ट के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए Hindi Sahitya warta के साथ। शुक्रिया, जय हिंद।